नमस्कार, Drishti PCS के यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है संजूर और आज हम आपके लिए फिर से UP MP UK PSC 2024 के लिए कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस लेकर आए हैं। एक्चुअली यहाँ पे आपको मैथ्स और रीजनिंग के अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मिलेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण हो सकता है। 2024 में जो भी स्टेट पीएससी का एग्जाम होगा, चाहे यूपी का हो, एमपी का हो या उत्तराखंड का हो, राजस्थान का हो, जो भी हिंदी भाषी राज्य में मैथ्स और रीजनिंग पूछे जाते हैं प्रीलिम्स में, उसके लिए बहुत ही जरूरी हो सकता है। क्योंकि आपको पता है कि मैथ्स और रीजनिंग दिन प्रतिदिन डिफिकल्ट होता जा रहा है। CSAT का पेपर आसान नहीं रहा है पहले की तरह, थोड़ा सा इसमें डिफिकल्टी लेवल बढ़ा रहा है, कॉम्प्लिकेटेड कर रहा है। तो हम इसको अभी से तैयारी करते हैं जिससे आपकी एग्जाम, आप, आपकी परीक्षा बहुत इंपॉर्टेंट, आपकी परीक्षा में यह बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा कर सके। तो चलिए बिना देरी के सबसे पहले हम यह समझते हैं कि हम किस पे चर्चा करेंगे। तो हम लोग चर्चा करेंगे CSAT पे। CSAT का मतलब है सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट। इसमें मैथ्स, रीजनिंग, कम्युनिकेशंस के क्वेश्चंस पे हम लोग चर्चा करेंगे। हालांकि अभी हम लोगों ने कम्युनिकेशंस के एपिसोड को लेकर नहीं आए, तो अभी फिलहाल हम लोग मैथ्स और रीजनिंग पे चर्चा करते हैं। जैसे जैसे हम लोग इसमें के नज़दीक आते रहेंगे परीक्षा के, तो हम लोग कम्युनिकेशंस पे भी चर्चा कर लेंगे। तो चलिए बिना देरी के आज हम देखेंगे प्रैक्टिस क्वेश्चंस को CSAT के, और इसमें लगभग 10 क्वेश्चन हम लोग लेकर आएंगे हर एपिसोड में, लगभग 10 क्वेश्चंस, जिसमें कि 5 मैथ्स से और 5 रीजनिंग से क्वेश्चंस रखने का प्रयास करेंगे। लेवल हो सकता है कि कुछ क्वेश्चंस का बहुत आसान हो और हो सकता है कि कुछ क्वेश्चंस का लेवल बहुत ही डिफिकल्ट हो या मॉडरेट हो, इसलिए ऐसा रखा जाएगा क्योंकि आपको आसान क्वेश्चन भी समझने में, मतलब उसका भी कॉन्सेप्ट और ट्रिक ले लें और फिर उसको डिफिकल्ट क्वेश्चन में आप उसको यूज कर सके, क्योंकि कॉन्सेप्ट या ट्रिक हर क्वेश्चंस का एक बेसिक से ही होता है। मतलब अगर आप बेसिक्स आपको पता हो मैथ्स या रीजनिंग या किसी भी चैप्टर का, तो आप डिफिकल्ट से भी डिफिकल्ट क्वेश्चन को विद इन 1 मिनट हल कर लेंगे। तो चलिए हम सबसे पहले आज के पहले क्वेश्चंस को देखें। यह आपको नंबर सीरीज का क्वेश्चन दिख रहा होगा, हम इसको रीजनिंग में रखते हैं कि उस संख्या का चयन करना है जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित कर सकता है। आपके पास एक सीरीज दिया हुआ है 128 28, 128 128, 126, 42, क्वेश्चन मार्क और 7.6। इसमें पूछा जा रहा है कि क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। तो देखिए क्वेश्चन को अगर हम लोग बारीकी से देखें तो 128 128 है, उसके बाद 126 आ गया, फिर 42 आ गया, है ना, फिर क्वेश्चन मार्क है, उसके बाद 7.6।
अगर आप, मैंने आपको कई बार बताया है कि सीरीज में सबसे पहले आपको वॉच करना है कि कैसा है, मतलब किस तरह से घट रहा है, किस तरह से बढ़ रहा है। यहाँ पे दिख रहा है कि पहले तो 128 है, फिर 128 ही रह गया, यहाँ तो कोई भी डिफरेंसेस नहीं है। उसके बाद 126 है, थोड़ा बहुत कम हुआ है, उसके बाद ठीक ठाक कम हुआ है, उसके बाद लग रहा है कि आगे ठीक ठाक ही कम हो रहा है। इसका ये मतलब है कि यहाँ पे प्लस माइनस है या नहीं है ये तो नहीं पता, तो हम इसको अलग अलग लॉजिक लगाने की कोशिश करेंगे। कई बार सीरीज में आपको क्या होगा ना कि डिवाइड मतलब भाग भी है, उसी में प्लस भी हो रहा होगा, उसी में माइनस भी हो रहा होगा, उसी में गुना भी हो रहा होगा। मतलब जरूरी नहीं है कि भाग है तो भाग ही लग रहा हो, जरूरी नहीं कि माइनस है तो माइनस ही लग रहा हो। तो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं 128 128 में अगर डिवाइडेड बाय वन हुआ हो तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा, 128 ही रहेगा। उसके बाद यहाँ पे माइनस टू कर लिए, उसके बाद यहाँ डिवाइडेड बाय थ्री कर लिए, तो यहाँ पे माइनस फोर करना होगा और यहाँ पे डिवाइडेड बाय फाइव करना होगा। अब एक चीज देखिए, यहाँ पे एक दो तीन चार पांच, ये एक एक तो बढ़ रहा है, लेकिन यहाँ पे divide minus divide minus divide. तो अगर हम 42 में चार घटा देते हैं तो 38 होता है, और 38 को 5 से डिवाइड करने के बाद 7.6 ही आता है, तो मेरा सही जवाब है 38। तो बढ़िया क्वेश्चन था, आप इसको ऐसे भी सोच सकते हैं। अब देखिए एक अगला क्वेश्चन है, लाभ और हानि से मैथ से है कि एक व्यापारी ने छप्पन सौ रुपए प्रति बकरी की दर से 16 बकरियां खरीदी, उनमें से 11 को तिरसठ सौ में बेच दिया, मतलब 11 को तिरसठ सौ प्रति बकरी बेच दिया, प्रति बकरी है वहां पे, जबकि उनमें से दो की मृत्यु हो गई। यदि वह पूरे सौदे पर रुपीस थर्टीन हंड्रेड मतलब तेरह सौ रुपए का लाभ कमाना चाहता है तो शेष बचे प्रत्येक बकरे का विक्रय मूल्य ज्ञात करें, क्या होना चाहिए। तो देखिए एक व्यापारी ये छप्पन सौ रुपए में एक बकरी खरीद के लाया और कितना लाया वो खरीद के सोलह, तो हम इसको गुना करते हैं, सोलह सोलह छह छियानवे नौ, सोलह पंचे अस्सी नौ नवासी, मतलब नवासी हजार छह सौ में तो उसने बकरी लाया है खरीद के, ये उसका कॉस्ट प्राइस है। अगर हम सेलिंग प्राइस की बात करें तो उसको तेरह सौ रुपये का टोटल लाभ चाहिए, तो नवासी हजार छह सौ में सोलह सौ जोड़ दीजिए साथ में, तो ये कितना हो जाएगा, देखिए जीरो जीरो छह छह, सॉरी तेरह सौ है ना, हम तेरह सौ जोड़ेंगे तो छह तीन नौ, नौ एक दस और नौ, कितना हो गया, कुछ गड़बड़ हुआ, नब्बे हजार नौ सौ है ना, नब्बे हजार नौ सौ में उसको बेचना था, लेकिन अभी कुछ और कंडीशन है कि इसमें दो बकरी की मृत्यु हो गई है, तो अभी उसने ग्यारह को तो तिरसठ सौ में बेच दिया है। तो अगर हम पहले सेलिंग प्राइस की बात करें, ये तो है टोटल जो उसको चाहिए, अगर सेलिंग प्राइस वन की बात करें तो उसको मिला है कितना, ग्यारह गुना तिरसठ सौ।
तो जब इसको गुना करेंगे तो देखिए ग्यारह गुना तीन तैंतीस, ग्यारह गुना छह छियासठ और तीन उनहत्तर। अभी तक उसने उनहत्तर हजार तीन सौ रुपये तो कमा लिया, लेकिन अभी भी उसको कितना कमाना है, नब्बे हजार नौ सौ। तो सेलिंग प्राइस टू कितना हो जाएगा, तो नब्बे हजार नौ सौ में उनहत्तर हजार तीन सौ को घटा दीजिए, तो देखिए जीरो जीरो नौ में तीन गया छः, और क्या हो जाएगा यहाँ पे दस में नौ गया एक, और यहाँ पे आठ में छः जाएगा तो दो, है ना। तो इक्कीस हजार छह सौ रुपये अभी उस व्यक्ति को और चाहिए। अब बकरी उसके पास कितनी बची है, तो देखिए ग्यारह उसने बेचा है, ठीक है, दो मर गई, तो तेरह तो इसके पास समझ लीजिए अब बकरी है नहीं, तेरह बकरी है नहीं, क्योंकि ग्यारह बेच दिया, दो मर गई, तो मरने वाले को तो बेचना नहीं है, ऐसा आप मान के चलिए। तो बचा यहाँ पे सोलह में से तीन बकरी, तो तीन ही बकरी को वो ग्यारह इक्कीस हजार छह सौ में अगर बेचे तो एक बकरी का विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, तो देखिए इक्कीस हजार छह सौ में आप तीन से भाग कर दीजिए तो तीन सत्ते बहत्तर सौ, मतलब बहत्तर सौ रुपये प्रति बकरी उसको बेचना होगा, तब जाके उस व्यक्ति को पूरे सौदे पे तेरह सौ का लाभ मिलेगा। समझ गए ना, क्योंकि उसने ग्यारह को तिरसठ सौ में बेचा और लास्ट की तीन बकरी को उसने बहत्तर सौ में बेचा है। अब देखिए बढ़िया क्वेश्चन है रीजनिंग का। पांच वस्तु है पी क्यू आर एस और टी, और इसमें से कहा गया कि एस का जो वजन है ना वो टी के वजन का तीन गुना है, आर का वजन साढ़े सात किलोग्राम है, पी का वजन क्यू के वजन का दो गुना है, टी का वजन आर के वजन का चार गुना है। यदि क्यू और आर का वजन बराबर है तो दूसरी सबसे भारी वस्तु कौन सी है, मतलब सेकेंड हाईएस्ट, मतलब सेकेंड जो नंबर पे होगा, मतलब अकॉर्डिंग टू अगर आप हाइट सॉरी वेट के अनुसार रखते हैं। मान लेते हैं पांच वस्तु है, एक दो तीन चार और पांच। अब इसी को रखना है। कंडीशन कहां से स्टार्ट हो रहा है देखिए, एस का वजन टी के वजन का तीन गुना है, तो एस का जो वजन है ना वो टी, टी का तीन गुना हो गया, मतलब तीन टी। और ये भी आपको पता लग गया कि एस हमेशा टी से भारी होगा, ये भी क्लियर हो गया। अब आर का वजन साढ़े सात किलोग्राम है, तो लिख लीजिए आर यहाँ पे साढ़े सात किलोग्राम का है, ये भी ठीक है। पी का वजन क्यू के वजन का दो गुना है, मतलब पी का जो वजन है ना वो दो गुना है, मतलब ये भी क्लियर हो गया कि पी हमेशा क्यू से बड़ा होगा, मतलब वजन के अनुसार। टी का वजन आर के वजन का चार गुना है। अब देखिए टी का जो वजन है ना आर के वजन का चार गुना, मतलब फोर are. अब एक चीज देख रहे हैं, आर का वजन यहाँ पे कितना है साढ़े सात है, तो सीधा सीधी हम टी का वजन तीस लिख दें क्या, कोई इससे दिक्कत नहीं है। और अगर टी का वजन आप तीस लिख दिए तो देखिए एस का वजन भी आप आराम से नब्बे लिख सकते हैं, क्योंकि तीन टी है, तो नब्बे और ये एस अब यहाँ पे आप चाहें तो इसको काट दें कंफ्यूजन ना होने की वजह से। साढ़े सात, पी का वजन टू क्यू के बराबर है। अभी और देख लेते हैं, यदि क्यू और आर का वजन समान है, अब देखिए आर का वजन कितना है साढ़े सात, तो क्यू का वजन भी साढ़े सात हो गया, क्लियर। तो पी का वजन कितना हो जाएगा, देखिए साढ़े सात गुना दो, हम इसको पंद्रह लिख लेते हैं, तो मुझे लगता है कि सबका आ गया। देखिए पी क्यू आर एस और टी। अब आप आराम आराम से बता दीजिए दूसरी भारी कौन है। तो देखिए सबसे भारी तो यहाँ पे कौन है, एस। एस के बाद टी ही दिख रहा है जो सबसे भारी है, तो यहाँ पे हो गया एस टी। उसके बाद देखा जाए तो पी और आर और क्यू सेम है, तो हम कह सकते हैं कि टी ही दूसरा भारी है यहाँ पे। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था, बस आपको इसको रखने आना चाहिए, समझने आना चाहिए क्या कह रहा है और कैसे इसको आप बहुत आसान तरीके से हल कर सकेंगे। चलिए अब देखिए, मैंने आपको बताया था नंबर ऑफ ट्रायंगल्स निकालने का एक बहुत अच्छा सा ट्रिक, आज आप खुद इसको कर लेंगे, ठीक है। आप इसको पहले करने का प्रयास कीजिए, फिर हम बताते हैं। वीडियो को पॉज कीजिए और इसको करने का प्रयास कीजिए। तो चलिए, जिन बच्चों ने कर लिया है बहुत अच्छी बात है, जिसने नहीं किया है फिर से आप समझिए। मैंने बताया था कि अगर मान ले ट्रायंगल दिया हो और आपसे पूछा जाए कि नंबर ऑफ ट्रायंगल कितना और इस तरह काटा हुआ हो बेस पे, जितना बार काटे उसमें लिख दीजिए एक दो तीन, तीन कट है ना तो तीन लिख लिया, और लास्ट में नंबर ऑफ ट्रायंगल ऐसे कर दीजिए तीन प्लस दो प्लस एक, तो इसमें छह ट्रायंगल हो गया। सपोज मान लीजिए यहाँ पे कितना कट है, एक ही कट है ना, मान लीजिए ये ट्रायंगल है, अभी हम ऊपर वाले को देखें, अगर सिर्फ इसकी बात करें तो एक कट है तो कितने ट्रायंगल हो जाएंगे, तो एक प्लस दो तीन, ठीक है। तो यहाँ पे तीन ट्रायंगल है। अब इसको मिटाइए, देखिए यहाँ पे एक दो एक दो एक दो, क्लियर, यही हुआ ना। अगर इसकी बात करें तो तीन ट्रायंगल इसमें, इसकी बात करें तो तीन ट्रायंगल इसमें, और इसकी बात करें तो तीन ट्रायंगल इसमें। देखिए तीन प्लस तीन प्लस तीन कितना हो गया, नौ। और एक चीज देखिए, ये भी तो एक ट्रायंगल है ना, इसमें एक भी कट नहीं है तो इसको भी एक जोड़ दीजिए। तो कुल मिला के इस पूरे आकृति में कितने ट्रायंगल है, दस। अगर यहां भी कट हो जाता तो इसमें और कितने ट्रायंगल जुड़ जाते, दो और जुड़ जाता तो बारह हो जाता, लेकिन वहां पे कट नहीं है इसलिए ये सिंगल ट्रायंगल इसको कंसीडर करेंगे, यहाँ एक लिख लेते हैं। तो अब जोड़ लीजिए, देखिए एक दो तीन दो पाँच छह सात आठ नौ और एक दस, क्लियर। तो बहुत आसान क्वेश्चन होता है ये। अगर आपको बस ये पता हो कि अगर ट्रायंगल पे जितना भी आप बेस पे कट लगा दें इसके, मान लेते इतना लगा दिए तो कितना हो जाएगा, एक दो तीन चार और पांच, तो कितना हो जाएगा पांच चार नौ तीन बारह दो चौदह एक पंद्रह, तो इसमें पंद्रह ट्रायंगल है। तो ऐसे बस आप बेस पे कट ढूंढने की कोशिश कीजिएगा। अब चलिए एक अच्छा क्वेश्चन है क्यूब एंड डाइस से कि सभी चेहरों पर गुलाबी रंग का, यहाँ पे फलकों कर दीजिए, फलकों या चेहरों एक ही बात है, सभी फलकों पर गुलाबी रंग का एक घन समान आकार के दो सौ दो सौ सोलह छोटे घनों में काटा जाता है, कितने घन केवल एक फलक पर रंगे हुए हैं? देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है कि एक आपके पास ना घन है इस तरह करके, सपोज कर लीजिए।
ये घन है आपके पास, है ना। अब ये क्या है, 216 टुकड़ों में इसको काटा गया है। तो 216 टुकड़े, देखिए अगर ऐसा कभी भी क्वेश्चन दिखे ना तो आप याद रखिएगा जो भी नंबर दिया होता है ना वो क्यूब रूट में दिया होता है। किसमें दिया रहता है, क्यूब रूट में। तो 216 एक क्यूब रूट नंबर है, आप बस तुरंत उसका क्यूब रूट निकाल दें तो 6, मतलब वो क्या हो रहा है ना, छह छह के टुकड़े में काटा जा रहा है। मतलब छह छह के टुकड़े में काटने का मतलब है कि अब जो कट लगेगा ना वो इस तरह करके छह छह टुकड़े में आप लगा देंगे, 1 2 3 4 5 6, तो इस तरह करके आपको कट लगाना पड़ेगा। तब आप 216 क्यूब आपको आराम से कट जाएगा छोटा छोटा, जो जिसका एक भुजा, जिसकी एक भुजा कितनी होगी, 6 सेंटीमीटर की। कितनी होगी, एक, हाँ, 6 सेंटीमीटर की। अब लेकिन ये तो नहीं पूछा गया है कि बस आप कट लगा के उसके आ, साइड बता दीजिए, मतलब उसकी भुजा कितनी लंबी होगी, ये नहीं बताना है। आपको बताना है कि ऐसे कितने क्यूब हैं जिसका केवल एक फेस रंगा हुआ होगा। तो आप एक छोटी सी बात समझिए, मान लेते हैं कि हम अगर इधर के क्यूब की बात करें, इधर के 1 2 3 4 5 6, ठीक है, 1 2 3 4 5 6, बिल्कुल ठीक है। तो हम बस एक फेस से आपको समझा देंगे, आपको समझ में आ जाएगा। अगर हम इस फेस की बात करें, इधर वाले क्यूब की या इधर वाले क्यूब की या इधर वाले क्यूब की या इधर वाले क्यूब की, तो आप बहुत नॉर्मली बता देंगे कि इसमें क्या हो रहा है। तो एक बात समझिए, इधर भी आपका क्या है, दो फेस कलर होगा, एक इधर और एक इधर वाला साइड, एक इधर एक इधर, उसी तरह इधर भी, उसी तरह इधर भी, उसी तरह इधर भी। मतलब क्या हो रहा है ना कि दोनों साइड से एक एक अगर टुकड़ा हटा दें, इधर से भी एक एक टुकड़ा हटा दें, तो बीच वाला जो है ना सब एक एक फेस रंगा हुआ मिलेगा। देख रहे हैं, सिर्फ ऊपर रंगा हुआ है, इसके साइड नहीं, क्योंकि रंगा इधर काट दिए तो इधर विदाउट कलर मिलेगा। तो हम क्या कहते हैं ना, इसीलिए इसका फॉर्मूला एक होता है कि अगर क्यूब को काटने के बाद एक फेस पे रंगा हुआ क्यूब चाहिए आपको, तो इसका फॉर्मूला होता है एन माइनस टू का स्क्वायर, ठीक है, और इंटू सिक्स। सिक्स क्यों? क्योंकि सिक्स फेस है, एक फेस का तो ये हुआ फॉर्मूला, और इंटू सिक्स है ना, तो सिक्स क्यों, सिक्स फेस है। तो इस पे आप रख लेंगे छह है एन, इसको एन मानते हैं, जो भुजा आता है उसको एन मानते हैं, तो six minus two into square into six, तो ये कितना हो जाएगा देखिए, छह में दो गया चार, चार चौके सोलह और सोलह गुना छह, मतलब छियानवे ऐसे क्यूब होंगे जिसका केवल और केवल एक फेस ही रंगा हुआ होगा। अब आप ऐसे भी समझ लीजिए कि इसमें कितने क्यूब होंगे, तो सोलह है ना, ऐसे भी समझ लीजिए ना, देखिए काउंट कर लीजिए इसको, एक दो तीन चार, ठीक है, ये भी आ, एक दो तीन चार, एक्चुअली यहाँ पे ज्यादा कलर हो गया है, सात हो गया है, इसको छह मान लीजिए, ये नहीं है, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, सोलह इस पे, और इस तरह करके छह है तो सोलह गुना छह छियानवे। तो आप ऐसे भी समझ लीजिए बेसिक से, अगर आप फॉर्मूला याद रखते हैं तो बहुत अच्छी बात है, एन माइनस टू का स्क्वायर इंटू सिक्स। और हमेशा याद रखिएगा ये जो, जो भी होगा ये हमेशा क्यूब रूट होगा, चाहे एक सौ पच्चीस हो जाए, दो सौ सोलह हो जाए, तीन सौ तैंतालीस हो जाए, पाँच सौ बारह हो जाए, तो घबराना नहीं है आपको, वो बिना क्यूब रूट नंबर के देगा ही नहीं क्वेश्चन है तो गलत हो जाएगा।
अगले क्वेश्चन को देखते हैं। एक उम्मीदवार जो 20% अंक प्राप्त करता है और 10 अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है, लेकिन एक दूसरा उम्मीदवार है जो 42% अंक प्राप्त करता है और उत्तीर्ण अंकों से 12% अधिक प्राप्त करता है, तो अधिकतम अंक ज्ञात कीजिए। मतलब परीक्षा कितने अंकों की थी, है ना। तो देखिए एक उम्मीदवार है, बहुत आसान तरीके से आपको समझाते हैं, उसको 20% अंक आता है, ठीक है, और फेल कितने से करता है, 10 अंकों से। अगर वो 20% अंक ला के और 10 अंक ले आता तो शायद वो पास हो जाता, इसका मतलब यही हुआ ना। इज इक्वल टू एक दूसरा उम्मीदवार है 42% अंक लाया, लेकिन वो ब-, आ, कितना अंक ज्यादा ले आया, 12% अंक अधिक ले आया। देखिए यहाँ 12% नहीं है, यहाँ पे 12 अंक होगा, ठीक है ना, इसको आप 12 मान लीजिए। यहाँ पे ये 12 अंक अधिक ले आया तो हम इसको 12 घटा देते हैं, ठीक है, ये 12 अंक है, 12 अधिक अंक प्राप्त करता है। तो इसको आप देख लीजिए 42% माइनस 12, ये लिख सकते हैं ना। अब आप देखिए इसको सॉल्व कीजिए, परसेंटेज को परसेंटेज की तरफ और नंबर को नंबर की तरफ। अगर हम उधर ले जाएं 42 माइनस 20 कर दें, इज इक्वल टू दस प्लस बारह हो जाएगा ये, तो हम कहेंगे ना ये प्रतिशत में है, तो ये हो जाएगा 22% इज इक्वल टू 22 नंबर के। मतलब 22% जो नंबर है वो 22 नंबर के बराबर है, तो 1% नंबर कितने के बराबर होगा, 1। तो 100% ही तो नंबर निकालना है आपको, तो 1 गुना 100, मतलब कहीं ना कहीं परीक्षा 100 अंक की रही होगी। कितना आसानी से आपको बता दिए, बस प्रतिशत और आपका जो एक्चुअल वैल्यू है वो दोनों सेम हो जाए तो हमेशा याद रखिएगा कि 100% का मान तब 100 ही होगा, है ना। अगर मान लेते हैं यहाँ 22% की जगह सपोज कर लेते हैं, अभी आया नहीं है, 22% की जगह अगर मान लीजिए 44 होता तो फिर कितना हो जाए, 1% का मान 2 हो जाता, तो 100% का मान 200 हो जाता। बस आपको ये देखना है कि यहाँ पे कितना यूनिट आ रहा है, 22% बराबर 22 आ रहा है या 22% बराबर मान लेते हैं कि 110 आ जाता, सपोज कर लेते हैं 110 आ जाता तो 5 गुना, तो फिर कितना हो जाता है, ये 500 हो जाता। तो बस आपको ये ध्यान रखना है, अगली बार जब भी ऐसा क्वेश्चन आए इसको बस याद रखना है, ये करने आना चाहिए आपको, बस ये कर लिए तो आपका काम बहुत आसान हो गया, ठीक है। और अगर मान लेते हैं यहाँ प्रतिशत भी होता तो घबराना नहीं है, तो वो और आसान हो जाता। देखिए अगर सपोज कर लेते प्रतिशत भी हो तो 42 माइनस बारह प्रतिशत करते तो ये कितना हो जाता है 30। अब देखिए 30% और यहाँ पे क्या हो जाता है, ये उधर चला जाता तो 10% का मान 10 के बराबर होता है ना, ये भी हो जाता है, इससे भी कोई घबराना नहीं है। अगर मान लेते हैं यहाँ 12% भी होता ना तो आपको घबराना नहीं है, बताते हैं वो कैसे होगा। देखिए यही था ना, आप ये सोचेंगे कि हटा दिया मैंने, तो चलिए मैं इसको करके दिखाता हूं। 20% और प्लस ये था ना, दस नंबर उसको और आता, और यहाँ पे होता बयालीस प्रतिशत और माइनस बारह प्रतिशत, कि बारह प्रतिशत अधिक लाया। अब देखिए फिर भी हो जाएगा बीस प्रतिशत, क्यों बारह प्रतिशत और बारह सेम हो रहा है, समझ पा रहे हैं ना, क्योंकि वहां एक प्रतिशत का मान एक ही था, इसी वजह से इसमें भी चेंज नहीं आया। अब देखिए इसको इधर ले आइए तो बयालीस माइनस बीस प्रतिशत अब बराबर ये देखिए, सॉरी अब ये बयालीस में बारह गया तो तीस हो गया ना, और तीस में बीस घट जाएगा, तो तीस माइनस बीस प्रतिशत बराबर दस, दस प्रतिशत का मान दस आया ना, तो एक प्रतिशत का मान कितना आ जाएगा, एक आएगा, तो सौ प्रतिशत का मान यहाँ पे सौ ही आएगा। तो आप चाहें तो यहाँ पे बारह प्रतिशत रख के भी बना लीजिएगा, क्वेश्चन गलत नहीं था, कोई मिसप्रिंट नहीं था, क्वेश्चन सही था। ठीक है, हमने दोनों तरीके से आपको समझिए, दो क्वेश्चन एक पे एक क्वेश्चन में बता दिया आपको। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। एक व्यापारी है पचास, बीस और तीस रुपए प्रति किलो चावल की तीन किस्मों को वजन के हिसाब से दो अनुपात चार अनुपात तीन के अनुपात में मिला देता है। ठीक है, मतलब तीन आपके उसके पास क्वालिटी के चावल हैं और मिश्रण को तैंतीस रुपए प्रति किलो की दर से बेच देता है, वह कितने प्रतिशत लाभ कमाता है। देखिए लाभ आने का बेहतरीन क्वेश्चन है, बहुत बार आता है ये, बहुत पूछा जाता है। व्यापारी है, उसके पास पचास रुपए का चावल है, एक बीस रुपए का है और एक तीस रुपए का चावल है। अब क्या करता है व्यापारी, तीनों को मिला के बेच देता है, लेकिन वो मिलाता किस हिसाब से, वजन के हिसाब से। इसको दो अनुपात के हिसाब से मिलाता है, इसको चार अनुपात के हिसाब से और इसको तीन अनुपात के हिसाब से। अभी थोड़ी देर के लिए आप ये सोच लीजिए इसके पास दो ही किलो चावल रहा होगा, अनुपात को हम अभी ओरिजिनल समझ लेते हैं। तो सौ किलो चावल यहाँ है, क्लियर है ना, पचास रुपए में मतलब खरीदा है, एक बीस रुपए में खरीदा और एक तीस रुपए में खरीदा है। तो मान लेते पचास रुपए का चावल है, दो किलो खरीदा होगा तो सौ रुपए में खरीदा होगा। उसी तरह बीस रुपए का चावल है, चार रुपए किलो खरीदा तो अस्सी रुपए में खरीदा, और तीस रुपए का चावल है, तीन रुपए प्रति किग्रा खरीदा तो नब्बे रुपए में खरीदा। तीनों को जोड़ दीजिए तो खरीदा व्यापारी कितने में, तो देखिए जीरो नौ आठ सत्रह और दो सौ, दो सौ सत्तर रुपए में उसने चावल को तो खरीदा है। क्रय मूल्य क्या हो गया दो सौ सत्तर, इसको लिख दीजिए क्रय मूल्य। अब देखिए विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, उसने तैंतीस रुपए प्रति किलो बेच दिया है तीनों को मिलाकर, तो कितना चावल था उसके पास, तो देखिए दो चार छह और तीन नौ, नौ किलो चावल था। तो नौ किलो चावल को एक ही मूल्य पे बेचा है, तो नौ तिया सत्ताईस और दो उनतीस, मतलब दो सौ संतानवे में उसने बेचा है। अब एक बात समझिए, दो सौ संतानवे में बेचा, दो सौ सत्तर में खरीदा, तो प्रॉफिट तो उसको सत्ताईस रुपए का हो गया ना। तो सौ प्रॉफिट तो सत्ताईस आया, लेकिन यहाँ आपसे लाभ प्रतिशत पूछ रहा है।
तो लाभ प्रतिशत निकाल दीजिए, सत्ताईस बटे क्रय मूल्य, क्रय मूल्य दो सौ सत्तर और गुना सौ। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो मेरे हिसाब से कोई भी बहुत आसानी से कर लेगा दस प्रतिशत। मतलब व्यक्ति ने दस प्रतिशत लाभ पर उस चावल को बेच दिया। अब आप ये पूछेंगे दो, चार और तीन को जोड़े क्यों? इसलिए जोड़े क्योंकि वो मिश्रण को बेच रहा है तैंतीस रुपए प्रति किलो। मिश्रण में तीनों चावल को उसने मिला दिया और एक ही रेट पे बेच दिया। खरीद के लाया अलग अलग रेट पे, लेकिन तीनों को मिला के बेचा है। चलिए बढ़िया क्वेश्चन है ये भी। X माइनस वाई का 50 प्रतिशत जो है ना वो x प्लस वाई के 30 प्रतिशत के बराबर है, ऐसा बोला जा रहा है, तो y x का कितना प्रतिशत है? देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन होता है ये सब। X माइनस वाई पचास प्रतिशत है तो पचास बटे सौ लिख दीजिए, और उसी तरह x प्लस वाई है तीस प्रतिशत है तो तीस बटे सौ कर दीजिए। अब एक चीज देखिए, जीरो जीरो सौ सौ कट गया, यहाँ जीरो जीरो कट गया, तो ये क्या हो जाएगा? देखिए five x minus five y equal to three x plus three y हो गया। जब इसको आप फर्दर सॉल्व करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, पांच में तीन कट जाएगा तो टू एक्स बराबर एट वाई हो जाएगा ना, क्योंकि प्लस हो जाएगा उधर, और एक्स बाई वाई का वैल्यू हो जाएगा आठ बटे दो, मतलब चार बटे एक। अगर x चार है तो y एक है, तो प्रतिशत कितना हो जाएगा, मतलब y x का कितना प्रतिशत, तो y x का कितना प्रतिशत, समझ गए ना, y x का कितना प्रतिशत, y ऊपर x नीचे, घटा दीजिए, सॉरी सॉल्व कीजिए, तो 25 प्रतिशत। जाहिर सी बात है होगा भी, क्योंकि y कम है, एक है, और x आठ है, सॉरी चार है, तो एक और चार के बीच क्या रिलेशन होता है, पच्चीस प्रतिशत का ही तो होता है। ऐसे समझ लीजिए ना आप, एक दो तीन चार, तो एक टुकड़ा चार टुकड़ा का पच्चीस प्रतिशत। तो मेरा सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी। अंतिम क्वेश्चन और थोड़ा अच्छा क्वेश्चन, इसको समझ सकते हैं क्योंकि हर बार कैलेंडर से ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि सप्ताह का कौन सा दिन होगा, ये सब। पांच दिसंबर 2021 को सप्ताह का कौन सा दिन होगा, यहां लिख लेते हैं पांच दिसंबर 2021। अगर आप मेरी क्लास को देखे होंगे कैलेंडर वाले को, तो बार बार एक ही बात बताने से बेहतर है कि आपको एक ही बात बता दें कि 2000 वर्ष तक जो ऑड डे होता है ना वो जीरो ही होता है। क्यों होता है? क्योंकि 2000 जो है ना वो सेंचुरी ईयर है और 400 से वो कंप्लीट डिवाइड हो जाता है, इसका रिमाइंडर जीरो आता है। तो रिमाइंडर जीरो का मतलब ही होता है ऑड डे। तो अगली बार से ये लाइन आप याद रखिएगा कि 2000 वर्ष तक ऑड डे जीरो होता है। तो 2000 से ऊपर जो हो ना बस उस पर गौर कीजिएगा, ज्यादा दिमाग मत लगाइएगा। तो मतलब 2000 से 2021 तक सोचिए, और उसमें भी देखिए कि 2021 अभी चल रहा है, खत्म नहीं हुआ है। तो हम यहाँ पे 2000 से 2020 प्लस 5 दिसंबर 2021 तक की बात करेंगे। तो 2000 से 2020 के बीच कितना हमारा लीप ईयर होगा ये सोचिए। अगर 2000 से 2020 के बीच 20 साल है, लीप ईयर निकालने का फॉर्मूला है 4 से भाग कीजिए, तो देख लीजिए 5 हमारा लीप ईयर हो गया, ठीक है, और प्लस 15 हमारा नॉर्मल ईयर हो गया। क्लियर। अब एक बात समझिए, एक लीप ईयर में कितना ऑड डे होता है, तो 2 ऑड डे होता है। नॉर्मल ईयर में एक ऑड डे होता है, तो 15 10 25 हो गया ये, है ना, 25 हो गया। और 25 ऑड डे होने का मतलब इसको 7 से और डिवाइड कीजिए, सात तीन इक्कीस चार, चार ऑड डे यहां हो गया आपका, कहां पे, 20 साल में। क्लियर, 20 साल में भी हमारा 4 ऑड डे हो गया। अब एक बात समझिए, अब बचा मेरा 5 दिसंबर 2021। 5 दिसंबर 2021, 2021 हमारा नॉर्मल ईयर है, ये सबको पता होता है। क्लियर। और नॉर्मल ईयर में कितना दिन होता है, तो 365। क्लियर, 365। अभी इसमें दिसंबर क्या है, इंक्लूड है 365 में, दिसंबर हटा दीजिए तो 31 घटाइए तो कितना हो जाएगा, 334। तो यहाँ पे क्या आया, 30 नवंबर तक आया, 30 नवंबर तक आया, लेकिन 5 दिसंबर और जोड़ दीजिए, 5 दिन और जोड़ दीजिए तो तीन सौ उनतालीस दिन। अब तीन सौ उनतालीस दिन में अगर हम ऑड डे की बात करें तो कितना ऑड डे होगा, तो 7 से भाग कीजिए, सात चौके अट्ठाईस, अब 5, सात अट्ठे छप्पन, और कितना हो जाएगा, आ, अगर हम 7 से भाग करें इसको, 7 से तीन सौ उनचालीस को, सात अट्ठे छप्पन, सात पचे, सात चौके अट्ठाईस, और यहाँ 5 आया, सात अट्ठे छप्पन, 3 आ गया, तो यहाँ पे 3 ऑड डे आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 3 ऑड डे। अब देखिए इसमें 3 ऑड डे आ गया, यहाँ पे 4 ऑड डे था, तो टोटल ऑड डे कितना हो गया भाई, 7। और 7 ऑड डे का मतलब क्या होता है, 0 ऑड डे, क्योंकि सात बटे साठ फिर भाग लग जाएगा, तो 7 ऑड डे का मतलब 0 ऑड डे, और 0 ऑड डे होने का मतलब रविवार से 0 अगर जोड़ेंगे तो रविवार ही होगा ना, मतलब 5 दिसंबर 2021 को यहाँ पे रविवार होगा। एक्चुअली 0 से हम लोग रविवार को ट्रीट करते हैं, 0 से रविवार, 0 से रविवार को 1 होगा तो सोमवार, 2 होगा तो मंगल, ऐसा मतलब आप याद रख लीजिएगा। अगर 0 ऑड डे आ जाए तो रविवार होगा, तो हम कह सकते हैं कि 5 दिसंबर 2021 को हमारा रविवार होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन था, ऐसा क्वेश्चन पूछता है, एक दो बार पूछा है, और हर बार कैलेंडर से एक क्वेश्चन पूछ ही लेता है। तो पिछले बार भी यहाँ अभी जो 2023 में हुई है परीक्षा उसमें भी पूछा गया था, जो मेरा पढ़ाया हुआ एज it is आ गया था। तो चलिए आग, आज हम लोग लगभग 10 क्वेश्चन कर चुके हैं, मैथ्स के 5 और रीजनिंग के 5। हम लोग अगले एपिसोड को भी मतलब हर एक दिन छोड़ के एक दिन लाने का प्रयास करेंगे। आपको बताया गया है कि 3 तो हम लोग कम से कम करेंगे, जिससे आपकी तैयारी बेहतर हो सके 2024 के लिए। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
और जिन तक वीडियो नहीं पहुंच पाता है आप उन तक वीडियो हमारा पहुंचाइए और उनको प्लेलिस्ट के बारे में जानकारी दीजिए। प्लेलिस्ट में सारा वीडियो ऐड होता जाता है, आप वहां से तैयारी को अपने कर सकते हैं। तो CSAT की तैयारी को बेहतर करने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें 2024 तक, तो मेरा वादा है कि आपका पेपर आराम से क्वालिफाई हो जाएगा। CSAT को आप अभी से सीरियस ले लें तो आप CSAT में लास्ट में परेशान नहीं होंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए शुक्रिया।